पर इस तरह की घटनाएं किस तरह का परिवर्तन लाएंगी युद्ध में? रूस का जनरल बदल चुके हैं, जो कि अब सीरिया में वॉर एक्सपीरियंस के साथ यहां पर एक कॉन्फ्लिक्ट में किस तरीके से उसको डील करना है उसके साथ है। हम ये, ये शिप की सिंकिंग की बात करें या फिर हम एक बार फिर यूक्रेन के दो हेलीकॉप्टर्स की रूस की सीमा पार करके और वहां पर जाने की बात करें जिसे रूस ने खुद स्वीकारा, कैसे बदलेगा अब सब कुछ?
देखिए श्वेता, पचास दिन बीत चुका है और मेरे अनुसार जो पुतिन जहां से लिमिटेड वे में वो गए हैं आ, उनकी चीजें सही चल रही हैं उनके अनुसार। ये एक, एक युद्ध का पोत का गिरना, चार का गिर जाना, चार, ये चीजें होती हैं। आपने जैसे बताया शहर के शहर तबाह हो गए हैं। देखिए यूक्रेन को खड़ा होना बहुत मुश्किल है जिस हालात में अभी यूक्रेन है। हाँ, किस तरह से सुर और ताल बदलते हैं। और देखिए जो फर्स्ट सेवन डेज के बाद या एट डेज के बाद, और यूक्रेन में यदि आप ऑपरेशन बारबरोसा पढ़िएगा, जो पोलैंड से जब जर्मन आए थे सात वीक लगा था कि battle of Kiev is very very dense battle. तो ये तो तीन दिन में पहुंच गए थे उसके आउटर स्कर्ट में, और उन्होंने कहा हम डीमिलिटराइजेशन करके जा रहे हैं। और देखिए पुतिन को थोड़ा सुन, सुनने की चेष्टा दुनिया को करनी चाहिए, ठीक है, उसको सब नकारा करना चाहते हैं, मगर आप उस पार्टी को सुनना ही नहीं चाहते जो एक पार्टी एक्चुअल कर रहा है, चीजें कर रहे हैं, दूसरे रिएक्ट कर रहे हैं। हम उसको नकारा नहीं, आप कहे पकड़ेंगे, वो कहता नहीं आया हूं, मगर आप पकड़ेंगे, आप हार गए, ये सब डिबेट चलती हैं, ये बातें आती हैं, नैरेटिव पैदा होता है। देखिए क्या है, वो फोर्टीन, टू हज़ार फोर्टीन में ही ले डाउन कर दिया था। क्या है, क्रीमिया और डॉनबास का इलाका, उन्होंने कोई चीज नया नहीं किया है, कोई चीज नया नहीं। डीपीआर एलपीआर का कॉन्सेप्ट मिन्स्क टू एग्रीमेंट में पढ़ेंगे, सातवां पॉइंट है, एक कॉन्सेप्ट है, और उसको मिन्स्क टू में, मिन्स्क वन के पहले जो दो हज़ार चौदह में हुई है दिसंबर में, इतना घमासान युद्ध हुआ था लोहा उसमें, उसको पढ़िए, और उसमें यूक्रेन हटी थी, मगर तीस परसेंट ही इलाके में वहां लिया गया था। जो, जो डोनेस्क का इलाका है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वहां बहुत पकड़ थी, और पकड़ के आज के दिन में कल में एक हजार तीन सौ, और ये चीजें आई नहीं है मीडिया में, तकरीबन जो वहां के सैनिक हैं, जो यूक्रेनियन हैं, उन्होंने दिया। वहां एजॉब बटालियन है। अब एजॉब है क्या, और इससे हमें आप सबको, जिस तरह से हम आईसिस की बात करते हैं, एजॉब वही है। एजॉब नाज जो उसको होते हैं न्यू नाजीज होते हैं, न्यू नाजीज की तीन बैटल है, उसको पढ़िए, और उसको पढ़िए। जब सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ था तो ये रह गए थे यूक्रेन के अंदर में। ये इतने खूंखार हैं कि आप जो आईसिस की हम जब बात करते हैं उससे भी ज्यादा ये खूंखार हैं, और वेस्ट डरता है इस कॉन्सेप्ट है कि, और एक लाख चार हजार उनकी फौज है, दो लाख कुछ की है, उसमें फोर्टी परसेंट न्यू नाजीज हैं, उन्नीस देश के लोग उसमें लड़ रहे हैं।
जी। हाँ।
न्यू नाजीज वहां यूक्रेनियन नहीं है।
जी तो इसमें जब हम ये सारी चीजें देखते हैं वो वाकई एक एक ऐसा पहलू है कि आखिर ये युद्ध शुरू क्यों हुआ था, जो आक्रांता होता है उसके ऊपर सारी जिम्मेदारी रहती है, लेकिन डोनबास के इलाके में क्या होता था और वहां के स्थानीय लोग यूक्रेन पर किस तरीके से इल्जाम लगाते थे, वो सारी चीजें पीछे रह गई, क्योंकि अब जो मौजूदा नैरेटिव है वो ज्यादा अहम होता है। मुझे लगता है अगर हम सबसे पूछेंगे कि इस युद्ध में गलती किसकी है, रूस की, तो कितने लोग हाथ उठाएंगे, और यूक्रेन की तो कितने लोग हाथ उठाएंगे, और बाकी लोग तटस्थ हैं भारत की तरफ। <laughs> देखिए
श्वेता, इसमें कोई शक नहीं, जिस प्रकार से लड़ाई शुरू हुई थी, ये मानते हैं कि पुतिन ने साफ सुथरे शब्दों में बताया था यूक्रेन नेटो ज्वाइन नहीं करना चाहता, करना देना चाहता, क्योंकि यूक्रेन अगर नेटो का हिस्सा बन जाता है तो फिर नेटो की फौज पुतिन के दरवाजे पे आ जाती है। ये यहां तक बात सच है, मगर ये भी सच्चाई है कि जिस प्रकार से रूस ने इन्वेजन किया है यूक्रेन में, वो भी आपको नकारा करना पड़ेगा, क्योंकि 70% आपने पूरा का पूरा यूक्रेन को बर्बाद कर दिया है और 40 लाख से 50 लाख के लोग पलायन कर गए हैं। और सच्चाई ये है कि जिस प्रकार से रूस ने सोचा था कि उसको इतनी सक्सेस मिलेगी यूक्रेन में, शायद वो नहीं मिली।